नमस्कार आप सब्सवागत है मेरा चैनल में चलिए आज हम लोग देखते हैं समसंखाओं का योग कि समसंखाओं का योग हम लोग कैसे करें बहुत ही सोट और आसान तरीका से समझाने वाले हैं तो सम संखाओं का योग isete ? जो दो से भागा चलाज एप dolड ही? समसंखाओं का योग आप लोग, का योग भेटे तैंग्या संखाओं आदि यह ईग्या देखता है और यह वीज़ो बोत शॉल होने वाला है और इंडर्स्टिंग बे होने वाला है तो 2 संखाव का यो, संखाव का है, 2 है और 4, इसको देखिए जोड़ें के तरह पिल किना हो जाएगा, 6 हो जाएगा, यह तो बहुत चोटा है, असान है, लेकिन इसको अगर हम लोग फर्मुला से करेंगे, तो क्या होगा, ना फर्मुला है क्या, ना इन, फर्मुला है न इन इन क्या है, न इन क्या है, न बराबर क्या है, संखाव की जो गिंती होगा, वो संखा कितना है, संखाव की गिंती होगा, संखाव की गिंती, कितना संखा है, कितना संखा है, उसका गिंती है, एक और दो, यानि कि इन बराबर यहां में कितना हो जाएगा, 2, तो हम लोग इस इसको किस प्रकार से इसको सॉल्व किये ना 2 इंटू 2 प्लस 1 यानि कि 2 2 प्लस 2 आरेके कितना हो तो प्लस तो नहीं होगा 2 इंटू है तो इंटू 2 एकम 3 तींटू में 6 हो गया तो यह तो बहुत छोटा था जब इसको हम लोग बड़ा वाला करेंगे तो यह अला चीज हम लोग को समझ में आगा एगा कि इसको देखिए अगर यहां पर हम कर देते ह हैं 5 5 तो 5 समसंख्या 5 समसंख्या आप भी खेंगे दो प्लस अ चाँट 6 आठ एक दो ती चार और किना हो दिया 10 तो इसको आम जोडेंगे तो कितना संख्या आए देखिए एक दो तीन चार पांच तो हम यहां पे फर्मुलार पे शुट करेंगे पांच और प्लस वन तो क्या हो जाए ना पांच और यहां जाएगा तीस यानि इसका जूड होने वाला है इसका जूड होने वाला है तो बहुत सारे जितने भी हम लोग संसंख्या को जोड़ेंगे तो उसको इस प्रकार से इसको समझना है यहां फर्मुलार टो एन इंटू एन ब्लस वन तो एन क्या है नसंखाओं का रिगित्य है जितना बद इसको अगर एन के आप एपी में एपी में जो हम लोग बढ़ते ह अब देखिए एक दो तीन चार पांच तो पांच तो बद है तो एन वरावर फाइब हो जाएगा तो फाइब इंटू 5 प्लस वन यानि सिंपली अगर आपको को सिंपूछा जाता है प्रथम्ट दस समसंखाओं का योग कितना हो जाएगा तो 10 इंटू 11 हो जाएगा 10 इंट समसंखाओं का बता सकते हैं तो 11 110 हो जाएगा प्रथम 10 समसंखाओं का योग कितना होगा आपको पुष दिया और समसंखाओं को लिखे आप इसका असाली से सब्सक्राइज से उससे एफ प्रकार्ण से आप कोई भी कितने भी सख्या आपको बोले आप आसाली से उसका बीना जोड़े आप इस पर्मॉला से बता सकते हैं तो समझ में आया होका आपको चलिए धन्यवाल